जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में सब फाइलम वर्टिब्रेटा को डिस्कस किया था और हमने ये देखा था कि हम इनको दो सुपर क्लासेस में डिवाइड करते हैं। एक सुपर क्लास हमारे पास पाइसेस है और दूसरी सुपर क्लास हमारे पास टेट्रापोडा है। तो पहले हम सुपर क्लास पाइसेस को स्टडी करेंगे और इसमें अगर हम देखें तो हमारे पास जो सबसे पहली क्लास आ जाती है वो है साइक्लोस्टोमेटा। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो भी साइक्लोस्टोमेटा के बारे में है। क्लास साइक्लोस्टोमेटा की अगर हम बात करें तो इनके पास सबसे कदीम वर्टिब्रेट्स जो हैं वो मौजूद हैं और ये ऐसे वर्टिब्रेट्स हैं जिनके पास किसी किस्म के कोई जॉज या जबड़े जो हैं वो मौजूद नहीं होते हैं। जॉज का ना होना एक ऐसा ख़ास करेक्टर है जो इनको बाकी तमाम वर्टिब्रेट से अलग करता है। क्लास साइक्लोस्टोमेटा को लैम्प्रेज और हैग फिश जो होती हैं इनसे रिप्रेजेंट किया जाता है। इनके अगर करेक्टरिस्टिक्स की बात की जाए तो इनकी बॉडी जो है वो लॉन्ग होती है, जैसा कि ईल की बॉडी होती है। So eel like long bodies होती हैं इनकी। इनके पास किसी किस्म के कोई स्केल्स मौजूद नहीं होते। इनके पास किसी तरह के कोई अपेंडेजेस भी मौजूद नहीं होते, जैसा कि लेग्स और आर्म्स जो हैं वो नॉर्मली एनिमल्स के पास मौजूद होती हैं। इनके पास इस तरह की कोई भी अपेंडेजेस मौजूद नहीं होती हैं। इनके पास जो स्केलेटन है वो कार्टिलेज के बने होते हैं, सो कार्टिलेजिनस स्केलेटन जो है वो इनके पास पाए जाते हैं। वेंट्रल सक्टोरियल माउथ, इसका क्या मतलब है? जैसा कि हम जानते हैं कि एनिमल की जो बैकबोन वाली साइड होती है, इस सरफेस को हम क्या कहते हैं? इसको हम डोर्सल सरफेस कहते हैं। जबकि जो बेली वाली साइड होती है इसको हम वेंट्रल सरफेस का नाम देते हैं। तो इनके पास जो माउथ होता है वो वेंट्रल साइड पे मौजूद है, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनका जो माउथ है वो इनकी वेंट्रल साइड पे मौजूद है और माउथ जो है ये सक करने का काम करता है, इसीलिए इसको सक्टोरियल माउथ कहा जाता है। सो वेंट्रल सक्टोरियल माउथ ऐसा माउथ जो सक करने का काम करता है और ये बॉडी की वेंट्रल साइड पे मौजूद होता है। हार्ट विद वन ऑरिकल, इनके हार्ट के पास एक ऑरिकल होता है। ऑरिकल बेसिकली किसको कहा जाता है? ऑरिकल एट्रियम को ही कहा जाता है। यहाँ पर अगर हम हार्ट की स्ट्रक्चर को देखें तो हमारे पास जो सबसे पहले सेक्शन मौजूद है ये साइनस वेनसस है। नेक्स्ट हमारे पास एट्रियम या ऑरिकल मौजूद है। देन वेंट्रिकल मौजूद है और लास्ट में हमारे पास बल्बस आर्टरियोसस मौजूद है। इनके पास six to fourteen pair of gills मौजूद होते हैं। अगर हम इस स्ट्रक्चर में देखें तो हमारे पास, अगर हम इस स्ट्रक्चर में देखें तो हमारे पास यहाँ पे one two three four five six and seven pair of gills मौजूद हैं। इसी तरह से यहाँ पे जो हमारे पास हैग फिश मौजूद है, इसके अंदर भी सेवन पेयर ऑफ गिल्स मौजूद हैं। गिल्स का नंबर जो है वो सिक्स टू फोर्टीन के दरमियान में वेरी करता है। इनके डाइजेस्टिव सिस्टम के पास किसी किस्म का स्टोमिक मौजूद नहीं होता। अगर लेम्प्रे की बात करें तो इनके अंदर सेक्सेस जो हैं वो सेपरेट होते हैं, जबकि हैग फिशेस जो हैं ये हर्मेफ्रोडाइट होती हैं। हर्मेफ्रोडाइट ऐसे ऑर्गेनिजम्स को कहा जाता है जिनके पास एक ही ऑर्गेनिज्म के अंदर मेल और फीमेल पार्ट्स दोनों मौजूद होते हैं। इनके अंदर एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन पाई जाती है और अगर लेम्प्रे की बात की जाए तो इसका जो लार्वल पीरियड होता है ये काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग होता है। तो यहाँ तक जो है क्लास Cyclostomata हमारी कंप्लीट हो जाती है।